सो यहाँ पर फर्स्ट टाइम आया, यहाँ पर रिजेक्शन कर दिया, second time it came, it again rejected over here, third time what it is doing, it has rejected, but ये क्या कर रहा है, इसके साथ एक इंपॉर्टेंट ये एक रेंज बना रहा है, करेक्ट और नो? अब रेंज बना रहा है, रेंज क्यों बना रहा है? Because it is trying to build that force. मतलब जैसे कि अगर एक वॉर चल रहा है या एक लड़ाई चल रही है, तो लड़ाई में अगर इसको इस लेवल्स को निकाल देना है तो इसको क्या करना होगा, पहले तो अपने सोल्जर्स बढ़ाने पड़ेंगे, करेक्ट? तो सोल्जर्स कौन से फॉर्म में वो बढ़ा रहा है, तो basically he is forming those candles over there, correct? So he is forming those candles. यहाँ पर अगर साइडवेज चला जाता है और साइडवेज के बाद फिर ब्रेकआउट देता है तो एक बड़ी रैली हमें देखने मिल सकती है, which will take us first target, which will take us to the monthly resistance, second target which will take us to the daily ATR, right? अब so अगर यहाँ पर प्राइस आती है 15 मिनट्स में, यहाँ एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट दे देती है हमें स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल से, फिर प्राइस साइडवेज जाती है और फिर we can take a trade. First target will be W R 43888, second target will be 44,000 because this will be the next max call OI level. तो ये चीज हमें याद रखनी है। ये भी पैटर्न बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ से कंसोलिडेशन था, ये एक पूरा कंसोलिडेशन जोन में ही है। अब कंसोलिडेशन जोन के अपसाइड में it is trying to sustain, right? So ideally we'll get a very good breakout on the upside.
So this clip was derived from our today's live expiry session video. So जैसे कि आप देख सकते हैं आज हमने एक ऑर्गेनाइज किया था live session for the expiry bet. So जैसे आपको पता है कि आज फिन nifty की एक्सपायरी थी और उसके कारण हमने ये पर्टिकुलर सेशन अरेंज किया था for the premium members. So जैसे आप देख सकते हो हमें एक रॉकेट मूवमेंट मिल जाती है nifty and banknifty, which was specially due to the Fin Nifty movement which happened later after 1:30 PM. तो चलिए देखते हैं अब TradeClue चार्ट्स पे कि कैसे nifty और banknifty ने परफॉर्म किया। सो जैसे आप देख सकोगे तो यहाँ पे banknifty का मैंने चार्ट ओपन किया है 5 मिनट टाइम फ्रेम। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे रेड बॉक्सेस थे, मतलब यहाँ पे हैवी सेलिंग जोन था। मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पे मैक्स कॉल ओआई राइटिंग भी लेवल थी, मतलब यहाँ पे कॉल राइटर्स अवेलेबल थे। तो कॉल राइटर्स हमेशा आपको पता है कि यहाँ पे डाउन प्रेशर हैवी रहेगा, नो डाउट यहाँ पे सेलर्स भी है, मतलब यहाँ पे डाउन प्रेशर हैवी है। बट जब भी प्राइसेस इन दोनों लेवल्स के ऊपर ब्रेकआउट होगी तो हमें पता है कि एक ड्रास्टिक अप मूव आने वाली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दोनों लोग, यहाँ पे दोनों पार्टीज यहाँ पे ट्रैप होने वाले हैं। तो ये बेसिकली एक डबल ट्रैप सिनेरियो था जहाँ पे आपको एक आफ्टरनून सेशन में आप देख पाओगे तो banknifty में एक फॉलो थ्रू अप रैली मिल जाती है towards the 44,000 level, that is towards the next max call OI zone. Most importantly ये आफ्टरनून सेशन में क्यों रैली आ जाती है? क्योंकि आज फिन nifty की एक्सपायरी थी और फिन nifty के ड्रास्टिक मूवमेंट के कारण दोनों index that is Nifty as well as banknifty को भी एक अपवर्ड पुश मिल जाता है। सिमिलर फॉर्मेट अगर आज nifty 50 का भी चार्ट देखोगे तो सेम वेज आपको ब्रेकआउट जर्नी मिल जाती है, जो बेसिकली हमने लाइव सेशन में एक्सप्लेन की गई थी। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे रेड बॉक्स था, मतलब यहाँ पे मल्टीपल रेड जोन्स, मतलब यहाँ पे मल्टीपल सेलर्स थे और जैसे ही ये सेलर्स यहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाता है और उसके बाद जैसे हमारा जो ग्रीन डॉट्स का स्ट्रेटेजी है, जहाँ पे ग्रीन डॉट्स के ऊपर ये सस्टेन कर रही थी प्राइस एंड फॉलो थ्रू आपको एक आफ्टरनून सेशन में एक अच्छा खासा ब्रेकआउट ट्रेड मिल जाता है। तो अगर आपको भी ऐसे ही रॉकेट मूव्स ग्रैब करनी है तो हमारे TradeClue प्रीमियम में जरूर जुड़े रहिए, जिसमें हम एवरी एक्सपायरी एक स्पेशल लाइव सेशन कंडक्ट करते हैं exclusively for the premium members. Till then stay connected and stay updated. Thank you.